Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे डिक्रीज Hearing, सुनाई कम देता है, क्या किया जाए। दोस्तों बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ ईएनटी से रिलेटेड आपको समय समय पे मिलते रहें, उनका नोटिफिकेशन मिलते रहे। दोस्तों DecreasedHearing, सुनाई कम देना अपने आप में एक अभिशाप है। क्या कारण है जिससे हमारे को सुनाई कम देता है, क्या उसका मैनेजमेंट है, दोस्तों हम जानेंगे इस वीडियो में। सो पहले हम बात करते हैं कि क्या कारण है जो हमारे को सुनाई कम देता है। दोस्तों सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि हमारे को सुनाई कैसे देता है। हमारा जो भगवान ने जो हमारा ईयर जो बनाया है सुनाई देने के लिए, उसके तीन पार्ट होते हैं, आउटर ईयर है, मिडल ईयर है और इनर ईयर है। तो जो हमारा मिडल ईयर और जो इनर ईयर है, ये हमारे बाहर के जो ईयर से अलग बिल्कुल सेपरेट रहते हैं। उसको जो है वो एक टिम्पेनिक मेम्ब्रेन होता है, एक कान का पर्दा होता है जो उस जो अंदर के सिस्टम को सेपरेट करके रखता है। दोस्तों जब आप हम बोलते हैं तो ये आवाज़ उस कान के पर्दे से टकराती है, उसमें वाइब्रेशन बनते हैं और वो वाइब्रेशन जो है अंदर हमारी तीन बोन और एक नर्व के थ्रू ब्रेन को जाते हैं और फिर ब्रेन उसको समझता है और अपन बात का जवाब देते हैं। ये है नॉर्मल हमारे सुनाई का सिस्टम। दोस्तों अगर हम बात करते हैं सुनाई कम देने, क्या-क्या कारण हो सकते हैं। पहला, हमारा जो कान का जो बाहर का जो कान है उसमें हो सकता है वैक्स हो या कोई फॉरेन बॉडी भी हो सकती है। उसके बाद में अगर आगे चलते हैं तो दूसरा कारण, हमारा जो कान का पर्दा है उस कान के पर्दे के अंदर जो है मिस्टेक हो सकती है। दैट मीन्स कान के पर्दे में छेद हो सकता है। उस कान के पर्दे में छेद के कारण अंदर का जो कान का जो है हड्डी का सिस्टम होता है जिससे हमें सुनाई देता है वो डैमेज हो सकती है। तो ये जो सुनाई कम देता है इसको हम Conductive Hearing Loss बोलते हैं। जो हमारी साउंड का जो कंडक्शन हो रहा है उसको Conductive Hearing Loss बोलते हैं। दोस्तों दूसरा जो है हमारा जो सिस्टम है जो आवाज़ को ब्रेन तक लेके जाता है। दोस्तों एक नर्व है जिसके अंदर मिलियंस फाइबर्स होते हैं और वो फाइबर्स उस आवाज़ को ब्रेन तक लेके जाते हैं। बहुत बार क्या होता है दोस्तों, लंबे समय तक कान में पर्दे में छेद होता है, उसके कारण भी होता है। बहुत बार कोई मेडिसिन की टॉक्सिटी के कारण मान लो, बहुत बार क्या है कि कोई हाई ग्रेड फीवर या बहुत बार क्या है हमारे चोट लग जाती है, उसके कारण भी जो हमारी नर्व होती है वो वीक हो जाती है और उसके कारण हमारी आवाज़ जो है वो ऊपर तक नहीं जाती है। सो दोस्तों ये Conductive Hearing Loss और दूसरा Hearing Loss है नर्व का वीकनेस, जिसको Sensorineural Hearing Loss भी बोलते हैं। ये दो बेसिकली मेन ग्रुप होते हैं, कारण होते हैं जिसके कारण हमारे को सुनाई कम देता है। दोस्तों सुनाई कम देना है, इसका मैनेजमेंट क्या है अगर हम बात करते हैं तो अगर पेशेंट को Conductive Hearing Loss है, दैट मीन्स अगर उसके ईयर में वैक्स है, उसको वैक्स क्लीन किया जाता है। उसके ईयर के ड्रम में, कान के पर्दे के अंदर होल है, छेद है, तो उसको क्या है दोस्तों, दूरबीन की सहायता से उसका कान का पर्दे का प्रत्यारोपण किया जाता है, जिसको टिम्पेनोप्लास्टी बोलते हैं। दोस्तों अगर कान के जो है मवाद के कारण, पस डिस्चार्ज के कारण जो है वो आपकी हमारी जो ईयर की बोन डैमेज हो गई, तो उसको ओसिकुलोप्लास्टी और मेस्टोइडेक्टोमी सर्जरी के माध्यम से उसका रिपेयर और रिकंस्ट्रक्शन किया जाता है। सो हमें Hearing में गेन होता है। दोस्तों दूसरा जो पहलू है, अगर आपको हमारा कान का पर्दा बिल्कुल ठीक है, हमारे को जो है आ, आ, हम कान के अंदर वैक्स भी नहीं है और हमारी जो नर्व है अगर वो वीक है दोस्तों, उसमें सर्जरी का कहीं कोई रोल नहीं होता, उसमें ऑपरेशन का रोल नहीं होता। तो हमें जो है उस स्थिति में उसका जो ट्रीटमेंट है वो दो तरीके से किया जाता है। अगर सडन Hearing Loss हुआ है, यानी आपको एक दिन पहले बिल्कुल सुनाई कम दे रहा था और बिल्कुल सुनाई कम देने लग गया, तो उसमें क्या है मेडिकेशंस के माध्यम से जो है उसको ठीक किया जाता है। और लंबे समय तक अगर सुनाई कम दे रहा है, नर्व वीकनेस है, तो दोस्तों उसमें HearingAid लगाया जाता है, जिसको सुनाई की मशीन बोलते हैं, वो मशीन लगाई जाती है, कुछ मेडिकेशन दिया जाता है जिससे कान के अंदर जो है ब्लड फ्लो बढ़ाने का जो है सिस्टम बढ़ता है। सो दोस्तों ये जो सिस्टम है ये कैसे हमें पता लगे कि भाई मेरे को Conductive Hearing Loss है या नर्व का वीकनेस है। जब पेशेंट हमारे पास आता है उसका एक ऑडियोमेट्री एक टेस्ट कराया जाता है, उस टेस्ट के माध्यम से हमें ये डिसाइड कर लिया जाता है कि इसमें सर्जरी का रोल है कि नहीं है, इसमें ऑपरेशन होगा या दवा इसमें लगेगी। सो दोस्तों I think this information is useful for you regarding the DecreasedHearing and its management. If you have any query regarding the uh, DecreasedHearing, you can uh, put my comment box, definitely I will reply and uh, thank you.